नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आजपास की हल्चल पर नाबा की नई जिला जेल में सोरी के अरोप में बंध हवालाती ने फंदा लगा कर गिया तम हत्या पुलीस चांट में पिलिए संदूर पुलीस ने गाम जोलिया में नशे को लेकर चलाया सरचब्यान लोगों को नशे के प्रतिशिया जाब दिए और अभल चल विस्तार से नाबा की नई जिला जेल में चोरी के अरोप के अदीन बंध हवालाती दिविंदर सिंग के और से आतम हत्या करने का मामला सामने आया मृतिक दिविंदर सिंग शिरीफतेगर साहिब का रहने वाला था जिसकी उमर शब्भी वर्ष थी मृतिक पिछले दो महीने से जेल में बन था जिसकी और से अपनी बैरिक के पीशे खिड़की से कंबल के साथ पंदा लगा कर आतम हत्या कर ली गई जब जेल के अंदर बंधी शुरू हुई तो कैदियों ने दिविंदर सिंग को रोशंदान के साथ लटका हुआ देखा जिसका सुबह पोस्ट मार्टर किया जाएगा नाबास से हर्चल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट हर पंजाबी का सपना है कि पंजाब नशा मुक्त हो इसी को लेकर राज्य सरकार द्वाराद नशे के खिलाफ अभ्यान भी चलाया गया है जिसके चलते संग्रूर पुलिस द्वाराद गाम जोलिया में एक सर्च अपरेशन चलाया गया गोरतरब रहे की इस गाम में नशे के काफी केस दर्ज हो चुके हैं इसे को लेकर पुलिस काफी मुस्तैदमित से यहां पर नशे के कारोबार पर अंकुष लगाने के लिए काम कर रही है सबंदी DSP मोहित जिंदल और S.H.O. परतीक जिंदल ने बताया कि सर्च अभियान के दुरान वे लोगों को समझा रहे हैं कि नशे की कमाई चाहे एक असान कमाई है लेकिन इसके परिनाम अच्छे नहीं होते वही इस सबंदी उन्होंने बच्चों और उनके अभिभावकों से भी बात की और नशे की दलदल से बाहर निकलने के लिए बच्चों को प्रेरित किया संगरूर से हल चल के लिए जस्वीरमान की रिपोर्ट और नशे के परिमाजों और नहीं करने खेजा है उस सब्राइआऍक के लिए 2016 परिशने साथा ओन गए एदे विच्छ साधी करादी सर्च वो चल रही है एदे विच्छ जो भी सानू रिकवरी सुन गीया जा नशिदी कोई भी रिकवरी हो देता हो दे असी यह डिपिस दे अंदर एफ यह लॉज कर दो अश्ता ही कहना भी ऐसे बुरे कमा तो नेकल नहीं सारे अब दे कोई बच्चे पड़ा के अगे कोई बच्चे ना पर एक ख़बरिया बने अश्ता ही साधीता ही सोचा बाकी अपने डियेस्पी ने पहला के रेड की किसी अधर बहुँ फर्त पहे गया अज जब जी रेड पह 55 सुरोवर तटवासनी पर स्थित विशव मुखी मात्री प्रमालनी धाम में सपताहिक बजन संध्या करवाई की जिसमें विजे राना एंड पार्टी जरंदर वालों ने गिनेश वन्ना को गा कर इस बजन संध्या की शुरात की जिसके बाद गायक विजे राना ने माभग जलंदर से हल चल के लिए सुदेश बक्त की रिपोर्ट करता है इससे प्यार करता है इससे प्यार करता है अपनी अपनी फिक्रों में जो भी है बोल जाए जो भी है बोल जाए जो भी है बोल जाए जिदकी हकीकत में क्या है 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 क् हाँ समझ ले कर जमो का खाना तेरे आएगा ओ गफलत नीज में सोने वाले दोका खाएगा जड़ता सुरज दीरे दीरे डलता है डल जाएगा जड़ता सुरज दीरे दीरे डलता है डल जाएगा और मैं भी दास्तमा कि ती तरीक नो जो शुकरवार जैनि अगले शुकरवार तो जो अगला शुकरवार राएगा उस दिन शुरी बनवीर ने दोस जी दी जो जन्ती मनाई जा रही है तुसी बोड बार देख ले हों शुरी राइकमार सैगल जी उसके आगे आगे नी हाजरी पर अंगे तो ऐसे चौकी देवेची उना दी जन्ती नो मनाया जाएगा सारी संगत एप प्रोग्रम सारे नोट कर लवे राजबर में बार असोसियेशन के चुनाव हो रहे हैं और सबी वकीलों की और से परदान चुनने के लिए बर्चड कर वोट का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसके चलते नाबाबर असोसियेशन में बड़ी दिल्चस्टी के साथ वोटे डाली गई इस दुरान परदानगी के चुनाव में एडवोकेट ज्यान सिंग मोंगो और मंजीस सिंग सिद्धु के बीच दिल्चस्प मुकाबला देखने को मिला इन चुलामों में ज्यान सिंग मोंगो लगातार बार्मी बार परधान बने जिसके चलते उनकी और से अपनी अलग ही पहचान बना लिकी है ग्यान सिंग मोंगो जब तक बार असोसेशन के 22 बार परधान बन चुके हैं मोंगो आमादमी पार्टी पंजाब के लीगल एडवाइजर भी हैं उनकी जीत की खुशी में वकील भाई चारे में भी खुशी की लहर पाई जारी है इस मौके पर इलाका विदायक गुर्देश सिंग देव मान ने कहा की वे ग्यान सिंग मोंगो को दिल की गहराईयों से बदाई देने के लिए वहाँ पहुंचे हैं क्योंकि वे आप पार्टी के लीगल एडवाइजर हैं नाबा से हलचल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट कि अधि नहीं तान मकाबला सुरुत हो जदो परेसी फार मोश्टाइम तो टाप मकाबला नहीं लगदा बस एक को सब की साथ चोंड करहूंझ चोंडेशियों करहिए के मकाबला मकूबला कोई नहीं से किड़े काम मनें जड़े हम दुसरी जड़े चैंपराना से दा काम चाल रहा है चैंपराना काम करांगे उन्हों पूरे करांगे पारकिंग बडावांगे एक लेफ्ट दा कामा बहुँ बड़ा सा डियू करवाओंगे हैं अगैजी बिकीला ने बस वास कारके चलदा कि दुनिया दे विच एक को दारना है कि लगातार बाई बार बार एस्टिशन नाबा दे प्रदान सदार ग्यान सेंग जी मोंगो जड़े के साथे सीनर लीडर ने आमादी पार्टी दे लीगल से जिडेंट ने और बड़े लम्मे समय तो सिवा कर रहे हैं और जिना दी मेहनत जिना दी दूर दिरिश्ट्री और जिना दा हर इक दा मान सदकार देड़ा वो आजे दासदा के लगातार बाई बार परदान बनना खाला जी दा बड़ा नी होंदा जहां एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी की और से भारत जोड़ो यात्राप कर भारत को जोड़ने की बात की जा रही है तो वहीं खालसाई रिती रिवाजों के अनुसार शिरियकाल तक्त साहिब किक से आननदपुर साहिब तक खालसा मार्च शुरू किया हुआ है और दूसरी तरफ अबदशम पिता शिरीगुरु गोविन सिंग जी के परकाश परव के मद्दे नजर बहुजंद राविड पार्टी की और से भारत बेगमपुरा मार्च शुरू किया जा रहा है जो कि पटना साहिब से अननदपुर साहिब तक निकाला जाएगा इस सबंदी जानकरी देती हुए हवारा कमिटी के सदस्या परफैसर बिर्विंदर सिंग ने बताया है कि ये मार्च पच्पन दिनों से राज में निकाला जाएगा इस मार्च में अधिकर्त गैर सिख लोग शामिल है और ये मार्च 28 जनवरी 2023 से शुरू होके जो की 15 मार्च तक शिरियन अनदपुर साहिब में पहुंचे गा उन्होंने कहा कि इस मार्च में कुछ सिख नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है जो कि इस मार्च में गैर सिखों को सिख मर्यादा की जानकारी देंगे तांकि गुर्द्वारा साहि में जाकर किसी भी तरह की सिख मर्यादा भंग ना हो सके अमनी सर से हल्चर के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पुना सारे नो इस बैनर ते हिट इस मंज ते हिट इक अठे होन दी लोड है और ए मार्च वी जन्रवरी नो स्टार्ट होएगा पतना सहब तो अते दी समाप्ती जड़ी है और अनंदपुर सहब जाकर के समाप्त होएगी देखो एदे विच्च एह गा है क्योंकि ए सारे लोग जड़े ने इन नो डाउट कि ए नौन सिक्स ने नौन पंजाबी जने लेकिन इन देनाल एप मिरे घंचाब कर चुके ने लेकिन अन्जीनियर ने बाइप प्रफेश्ण एन इसक्वालिपकेशन दी क्यां इन्जीनियर ने विच्ड जिड़ा है अने विच्ड़ा है बटिंडा के अड़ोकेट रोहित रोमाना बार असुसेशन के नई परधान बने गई है रोहित रुमाना ने 185 वोटों के अंतर से जीत दर्ज की एड़ोकेट रोहित रुमाना जीला बार असोसियेशन के नई भरधान बन गए हैं उन्होंने तरी कौनी मुकाबले में अपने प्रतिनीदियों को 185 वोटों के अंतर से हराकर जीत प्रापत की इसके अलावा मन्ति सिंग सिद्धू, वोईस प्रेजिडेंट सुपाल सिंग धिलो सेक्टरी, जस्विंदर सिंग पाल जॉइंट सेक्टरी बल जीत को और बतोर कैशियर चुने गए हैं नतीजे गोशित होने के बाद विजेताओं के समर्थकों ने भांगड़ा डाल कर जीत का जशन मनाया बठिंडा से हल चल के लिए नरीश शर्मा की लिपोर्ट मुरेंडा में तीन दिनों तक चलने वाले शहीदी जोड मेले के आखरी दिन गुरु घरों में बड़ी संख्या से संगत का हजूम देखने को मिला गुरुद्वारा शिषगंज साहीब और शिरी कोतवाल साहीब में बड़ी संख्या से लोगों के द्वारा गुरुद्वारा साहीब में माथा टेका गया डाडी जतों के द्वारा आई हुई संगत को किर्टन करने हाल किया गया गोरतलब रहे की माता गुजर को और चोटे सहबजादों की याद में 25 दिसंबर को विशाल नगर किर्दन निकाला जाएगा जोड मेले के दौारान गुर्द्वारा साहिब के आसपास बहुत सी दुकाने सजी हुई दिखी तो वहीं विबिन तरह के जूले भी देखने को मिले हाला कि बहुत से लोगों का कहना है कि यह एक शहीदी जोड मेला है लेकिन आज कल इससे एक मेले का रंग दे दिया गया है जबकि यह दिन शहीदों को याद करने के लिए है लगाइबाट हैंगी एक मेला नहीं है शीदान दे शीद में सारे शीद ओए शीदे जिने शीदी पराबत कर लिया है आज का लोगों ने इन आमने मेला बना आज अगर लगदा इससे नहीं को की लोगदान किसम देखो है जोड़े लगए लेकर ने शीदी देवसाई शीद है टे हमाली पर मेला ने शीदान देखो है मैली करें टीचे अलता है उनला क्या हो में वार्ट है तूर्डे कर सूदे करने मादो दूमर्ट है थाया थाला थाया ओढंए टिना। बारती जंता पार्टी के पूरव लीडर बाबुलाल पतंगा जी की दरम पतनी स्वर्गेश सेडिमती विद्या देवी की आत्मिक शांती के लिए रखी गी रस्तन किर्या संपन हुई इस मौके पर उनके सुपुत्र चंदर गिल, किरन वालमी की विजे पतंगा एवं समाज के हरवर के लोगों ने स्वर्गेश रिमती विद्या देवी को शर्धांज लिप्रा अर्पित की इस मौके पर साहिलवाल में की राहुल गिल, विनीत कुमार, भारत गिल, ननु गिल, प्रिंस गिल, तरुन गिल, पूरविदायक, मनुरंजन काल्याजी, चंदन गरेवाल, पवन भावा, बंटु सबरवाल, विपन सबरवाल, हैपी संदू, विजे सहोता, नविकास शिप अशोक भील, सुनीलदत, बाववी, रिंपी कल्याण, मनी गिल, मनी, कल्याण, गोरा गिल, यश्र सोहोता, सोमा गिल, अक्षे सबरवाल, विने सबरवाल, शांत खोंसला, रिंकू खोंसला, अमर, कल्यान, साहित राचनितिक, समाजिक और धार्मिक वर्ग से जुड़े लो तो सास्ट्र की दाज है कि साथ दिनों तक सुपदे मुनी जी राजा जनग के दवार पर खड़े रहे, परत्र उनको अंदर आने की अनुवती नहीं होई, तो पांच दिनों के पर राजा जनग को फिर ख़बर आई, कि जो सुपदे मुनी आपके दवार पर आए थे, आप आप से मिलने के दिखोड़ तो वो ही पर खड़े हैं सिर्फ होकर के खड़े हैं आप से मिलना है तो साथ दिनों बार, छे दिनों बार फिर उन्होंने कहा कि उनको अंदर बुलाओ दौार पर उनको आपर सही अन्दर ले आएं अन्दर आगर के जब उनोंने फिर राजा जनक के जहां उनका रहए प्रवेशा दौार पर आगर के कहा आप जहिए ये क्या आग्या है लंबी उमर होए स्वास्थे शरीर होए फर्मा मगडार अवलाद होए ऐसे व्यक्तिनों स्वरंदी कामना नहीं करती चाहिए ऐसा शास्त्राच लिखे है कि उसका स्वरंद उसका खार्व परिवार है माता विद्या देविदी ते शास्त्राच लिखे आए पता नगा पूरा को रहा है सौ साल येक्सो एक्साल बरपाई एनी उमर जीना कल्योंचियों प्यक्तिती उमर है सौ साल पर कोई कोई पहुंच लाए और अजकल एनी उमर जीना सुप्णा हो गए पूरांता स्वस्त्रे रहे फर्मा परदार और आप पंच पेटे अरिक बेटी ते रूपाई माता जी ने अपने जीवन ची कार समभाल लेया और उस्तरी सत्काय अगरे पती श्री स्वंकिये वाहुदार पतंगा जी वेफसाई कमाच ताल्वी कमाच राजदेती कमाच बढ़ पाई यो परवारे जेड़ा जनसन देच पहले-पहले परवारेगे मिड़े बादिक समाच तों पता शिरी द्वारा ताल्वी मर्मों काली द्वारा जनसन देच अने नमा शोट सवाँ वेथिल अपस्तित सभी भुबस वार्मी की महराजी की कृपा की पात्र सखी और सब में मिरा अग्मान उस परविता परवार्मान पाद जो दूर में जो छबी है आज सभी इस शूख सभा में उस मातर को शद्वाजरी देने आएं जिनों ने अपने जीवन में प्रभु नाम संकीतम करके अपने जीवन की चली को बड़ा पवित्र हो और आणदेत बनाया है गुर्चरन दास शाबडा अपनी संसारिक यात्रा पूरण कर प्रभु चर्णों में विलीन हो गए है उनकी आत्मिक शांती हेतु रसम उठाला गुर्द्वारा नोवी पात्चाई जीटीबी नगर जलंदर में संपन हुआ इस मौके पर रागी जथों ने विराग में किर्तन कर स्वर्गिय गुर्चरन दास शाबडा की आत्मिक शांती हेतु अर दास की इस मौके पर शशी शाबडा डक्टर रजत शिखा अमित मुक्ती अखिल आरती साहित राजनितिक समाजिक और धार्मिक वर्ग से जोड़े लोगों ने स्वर्गिय गुर्चरन दास शाबडा को बावी ने शर्धांजली बेट की और अबंत में हलचल की गती वीदियों पर एक नजर फिर से नाबा की नई जुला जेल में सोरी के और रोप में बंध हवालापी ने फंदा लगा कर गिया तम हत्या पुलीस जांक में पिलिए संद्रूर पुलीस ने गाम जोलिया में नशे को लेकर चलाया सरशब्यान लोगों को नशे के प्रतिशिया जाब लिए इसके साथ ही अब तक की अगतिविद्या समाप्त होती है और ताजल जानकारी के लिए देखते रहिए हर चलाया पुलीस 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 जानकारी के लिए झाल